Very very good afternoon to all of you. Adda agriculture Adda 24/7 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो मेरा नाम है डॉक्टर Meenakshi Rathi और आज हम यहाँ प्रैक्टिस करेंगे आपकी सारे ही सब्जेक्ट जो मैं आपके हैंडल करती हूँ, यानी कि genetics, plant breeding, biotechnology, seed science, sericulture, entomology. तो सभी का मिक्सचर ऑफ क्वेश्चन आपको मिलेगा। कॉकटेल हमने बहुत अच्छे से आपका बना दिया है। होपफुली आपको हमारा कॉकटेल पसंद आएगा। IFFCO का एग्जाम आपका आ चुका है, प्रीलिम्स 10 तारीख को है, तो गियर अप योरसेल्फ, अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा और फुल कॉन्फिडेंस से जाइएगा। चलिए, अगर अड्डा के चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि हमारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। और अगर पुराने हैं तो भैया आपका बहुत तहे दिल से यहाँ पर स्वागत है। तो अड्डा की ऐप अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं की है, फटाफट अड्डा की ऐप डाउनलोड कर लीजिए। इसमें आपको करंट अफेयर्स मिलेंगे, जॉब अलर्ट्स मिलेंगे, एक्सक्लूसिव आर्टिकल्स मिलेंगे, सारी वीडियोस अलाइन होंगी। और ऑफ कोर्स जैसे जैसे आप ऐप का यूज़ करते जाएंगे आपको कॉइन्स मिलेंगे जो अड्डा के किसी भी प्रोडक्ट पर आप डिस्काउंट पाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। सो एडिशनल बेनिफिट है, साथ साथ नॉलेज भरपूर है। फटाफट अपने प्ले स्टोर में जाइए और अड्डा की ऐप को ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए। चलते हैं डायरेक्टली अपनी क्विज पर। समय की पाबंदी है, 60 मिनट में 100 क्वेश्चन की तैयारी करनी है। तो चलिए let's get started right towards the quiz. तो पहला क्वेश्चन आप सभी लोगों के सामने है। In the majority of cases, clone, uh, clonal degradation are due to which of the following? Clones में degradation क्यों होता है, यानी कि उनकी परफॉर्मेंस क्यों इफेक्ट होती है? तो ऑफ कोर्स यहाँ पे आपका मैकेनिकल मिक्सचर नहीं हो सकता, बैक्टीरियल मिक्सचर नहीं हो सकता, वायरल डिजीज जनरली क्लोन्स में होती है जिसके कारण जो है उनकी डिग्रेडेशन होती है, वो उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते जितना अच्छा अच्छा उन्हें करना चाहिए। So your answer will be viral disease. Next question, next question आप सभी के सामने है। The most clonal crops show reduced capacity for sexual reproduction since it is not necessary for which of the following. बहुत सारे क्लोन्स जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन uh, की कैपेसिटी रिड्यूस्ड होती है, यानी कि कम हो जाती है, क्योंकि their success as a variety does not depend on sexual reproduction, क्योंकि हम उन्हें डायरेक्टली टिश्यूज से बना रहे हैं, सेल से बना रहे हैं, तो ऑफ कोर्स इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसा है वो बिल्कुल मैटर नहीं करता है, तो इनमें कैपेसिटी रिड्यूस हो सकती है। चलिए, the phenomena of acclimatization represents which of the following? Acclimatization क्या होती है?
फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन होगी, नेचुरल सिलेक्शन होगा या फिर आर्टिफिशियल सिलेक्शन होगा। So your option will be two, natural selection. ठीक है, नेचुरल सिलेक्शन का मतलब क्या है कि वो वेराइटी उस एनवायरनमेंट में लगभग अच्छे से जम गई है, एडेप्ट हो गई है, और इसी को एक्लेटमाइजेशन कहते हैं। Fourth question in front of you, the phenom the isolation distance of hybrid sorghum grown for certified seed production. Hybrid sorghum को जब सर्टिफाइड सीड प्रोडक्शन के लिए आप लगा रहे हैं तो उसका जो है 200 मीटर डिस्टेंस होना चाहिए दूसरे शोरगम फील्ड से, और 400 मीटर आइसोलेशन डिस्टेंस होना चाहिए जॉनसन्स ग्रास से। तो इसको याद रखिएगा, सर्टिफाइड सीड प्रोडक्शन के लिए सोरगम में 200 मीटर दूर रखना है शोरगम के फील्ड से और 400 मीटर दूर रखना है जॉनसन्स ग्रास से। So your option will be 1 and 2. In which of the following the isolation distance uh, for a certified seed production is shortest? इनमें से कौन सी क्रॉप में आइसोलेशन डिस्टेंस सबसे कम रहेगा, शॉर्टेस्ट रहेगा? Answer will be tomato. Tomato क्योंकि आपकी सेल्फ पॉलिनेटिंग क्रॉप है तो इसमें जो आइसोलेशन uh, डिस्टेंस रहेगा वो सबसे कम रहेगा। Moving to the next one, the isolation distance for certified seed production of cowpea. Cowpea के certified seed production के लिए लगभग कितना आइसोलेशन डिस्टेंस मेंटेन करना होगा? 10 मीटर जो है आपको काउपी के आइसोलेशन के लिए मेंटेन करना होगा सर्टिफाइड सीड प्रोडक्शन में, 20 मीटर करना होगा फाउंडेशन सीड की प्रोडक्शन में। Which of the following is a potent mutagen for plasma gene? Plasma gene यानी कि जो जीन्स आपके साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होती हैं, क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंट होती हैं, इन जीन्स की म्यूटेशन के लिए कौन सा केमिकल्स यूज किया जाता है? So answer is ethidium bromide. ETBR जो है प्लाज्मा जीन की म्यूटेशन के लिए यूज किया जाता है। B will be your answer. The bulk method of breeding was first used by which of the following scientist? Bulk method इसमें से किस साइंटिस्ट ने सबसे पहले यूज किया था? Answer will be Nelson and Ehl. Nelson and Ehl ने सबसे पहले बल्क मेथड को यूज किया था। So A will be your answer. फटाफट आंसर देते जाइए, we are heading towards like rapid fire. तो मैं आप लोगों के आंसर्स देख सकती हूँ, but we have to focus है, हमें अपने क्वेश्चंस जो है टाइमली खत्म करने हैं।
चलिए, तो इसी तरीके से फास्ट फास्ट मूव करना पड़ेगा हम सभी लोगों को। और अगला क्वेश्चन आप सभी लोगों के सामने है, an individual is heterozygous for a rather large interstitial deletion in a chromosome. कोई लार्ज इंटरस्टिशियल डिलीशन हो गई, यानी कि क्रोमोसोम्स के बीच में से डिलीशन हो गई है। At pachytene stage this chromosome pair is likely to show which of the following. अब दो होमोलोगस पेयर है, ये दो होमोलोगस पेयर है। अगर एक होमोलोगस पेयर में से मान लीजिए इतना रीजन जो है डिलीट हो गया है, तो अब क्या है, ये जो दो होमोलोगस क्रोमोसोम है ये कैसे बिहेव करेंगे? नॉर्मल कॉन्फ़िगरेशन और बाइवेलेंट बनाएंगे, बाइवेलेंट विद अनपेयर्ड सेगमेंट बनाएंगे, ए प्लस शेप का फिगर बना लेंगे, या फिर बाइवेलेंट विद अनपेयर्ड लूप बना लेंगे। So D will be your answer, क्योंकि ये देखिए ये आपका जो है यहाँ से डिलीट होके लगभग लगभग इस तरीके का बनेगा। ये आपका क्रोमोसोम है, ये आपकी जो है लेंथ छोटी हो जाएगी, ये लेंथ इतनी ही रह जाएगी। तो जब ये पेयरिंग होगी तो इस तरीके से पेयरिंग होगी। ये आपका एक क्रोमोसोम है और ये दूसरा, सॉरी ये आपका छोटा वाला क्रोमोसोम है, बड़ा वाला क्रोमोसोम यहाँ तक तो इससे अच्छे से पेयर होगा और फिर यहाँ पर एक लूप बना लेगा और फिर यहाँ पर पेयर होगा, क्योंकि ये वाला रीजन इसमें से डिलीट हो चुका है। तो यहाँ पर ये अनपेयर्ड लूप बना लेता है। Okay, this is unpaired loop, right. तो इस तरीके से इसमें अनपेयर्ड लूप बन जाएगा। The two diploid parents of Brassica juncea, Brassica juncea यानी कि इंडियन मस्टर्ड के कौन से दो पेरेंट्स हैं? Brassica nigra and Brassica campestris जो है इसके दो पेरेंट्स हैं। बच्चों यू ट्रायंगल जरूर करके जाइएगा कि कोई भी कॉम्बिनेशन उससे पूछ लिया जाता है ब्रासिका में। सो यू ट्रायंगल एक बार आप लोगों को अगर याद नहीं है तो उसको रिवाइज करके जरूर जाइएगा पेपर में, उससे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। In some mutants, chromosome pair normally during zygotene, but many, uh, many univalent are present at metaphase 1. M1 is metaphase 1. This phenomena is also known as dissynapsis. यानी कि मेटाफेज 1 पर बहुत सारे यूनिवैलेंट्स दिखते हैं, बाइवैलेंट नहीं बनते हैं। ये जो स्ट्रक्चर होता है इसको बाइवैलेंट स्ट्रक्चर कहते हैं। ये जो स्ट्रक्चर होता है इसको बाइवैलेंट स्ट्रक्चर कहते हैं, यानी कि आपके दो होमोलोगस पेयर्स जो है पास में रहते हैं। कई बार मेटाफेज में देखा गया है कि बाइवैलेंट स्ट्रक्चर नहीं बनते, यानी कि होमोलोगस पेयरिंग नहीं होती है। इसको डिससाइनेप्सिस बोलते हैं, यानी कि साइनेप्सिस इसमें नहीं हुआ है। साइनेप्सिस क्या होता है? दो होमोलोगस क्रोमोसोम्स के पास आने को साइनेप्सिस कहते हैं।
Pseudo dominance is the consequence of which of the following? Pseudo dominance इनमें से किसके वजह से होता है? Deletion, allelic interaction, translocation, inter allelic interaction. तो डिलीशन की वजह से जो है स्यूडो डोमिनेंस हो सकता है। स्यूडो डोमिनेंस का मतलब ये है कि वो एलिल सच में डोमिनेंट नहीं होती, लेकिन कुछ दूसरी डोमिनेंट एलिल में इस तरीके के डिलीशन हो गए हैं कि आपकी रिसेसिव एलिल जो है वो उसका इफेक्ट अब दिखाई देने लगा है, तो इसको स्यूडो डोमिनेंस कहते हैं और ये डिलीशन के कारण हो सकती है। Which of the following progeny of a single plant, इनमें से कौन सी जो है एक सिंगल प्लांट की प्रोजनी है? Inbred clone, pure line, both B and C. तो ऑफ कोर्स आंसर क्या आएगा? Both B and C. Clone क्या है? क्लोन भी आपका एक सिंगल प्लांट से सिंगल सेल उठाएंगे, उसे आप सिंथेटिक मीडिया में ग्रो करेंगे और उससे जो है आपके बहुत सारे प्लांट्स बनकर आएंगे using totipotency of the cell. वहीं प्योर लाइन क्या है? प्योर लाइन आपकी एक सिंगल होमोजाइगस प्लांट की प्रोजनी है, तो प्योर लाइन और क्लोन्स दोनों ही जो है एक सिंगल प्लांट की प्रोजनी है। So answer will be both B and C. Next question in front of you, which of the following can alter the arm ratio of chromosome without changing its length? Length change नहीं होती क्रोमोसोम की, लेंथ वही रहती है लेकिन आर्म की रेशियो चेंज हो जाती है। तो देखिए ये जो आपका क्रोमोसोम है ये बीच में सेंट्रोमेयर होती है और इसको आर्म कहते हैं। तो कौन सी आर्म कितनी लंबी है कितनी छोटी है ये रेशियो चेंज हो जाता है, लेंथ सेम रहती है। तो ये किसकी वजह से होता है? पेरीसेंट्रिक इन्वर्जन्स की वजह से होता है। इन्वर्जन यानी कि पलट जाना, पेरीसेंट्रिक यानी कि सेंट्रोमेयर का उसमें इन्वॉल्व रहना। तो इसमें क्या होगा, इसमें ये जो क्रोमोसोम आप देख रहे हैं यहाँ से और यहाँ से कट करेगा और ये जो पोर्शन है ये फ्लिप होकर जुड़ जाएगा, उल्टा होकर जुड़ जाएगा। तो इसमें मतलब पेरीसेंट्रिक मूव इन्वर्जन्स है, यानी कि सेंट्रोमेयर से उल्टा हो जाएगा। तो अगर यहाँ से ज्यादा कटेगा वहां से कम कटेगा तो रेशियो उल्टा पुल्टा हो सकता है, राइट। चलिए, micro propagation is important as a tool of rapid propagation since it achieves which of the following?
डिली, अ, जो आपका माइक्रो प्रोपगेशन है ये इंपॉर्टेंट है as a tool of rapid propagation, क्योंकि इससे, ए, बहुत जल्दी जो है बहुत सारे प्लांट बनाए जा सकते हैं सिंथेटिकली। एंड ये, अ, जो है जेनेटिक कंस्टिट्यूशन मेंटेन रखता है, यानी कि हर प्लांट का जो जेनेटिक कंस्टिट्यूशन है वो सेम रहता है, जो कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हम नहीं रख पाते क्योंकि उसमें पोलन्स जो है कहीं और से इन्वॉल्व होकर आते हैं। The most commonly used vector for gene transfer in plants. Plants में जीन ट्रांसफर के लिए सबसे कॉमन, अ, प्लाज्मिड कौन सा है जो यूज किया जाता है? तो उसका नाम है T I plasmid. T I plasmid को सबसे ज्यादा यूज किया जाता है। Next is, uh, the most used promoter, जहां हम बात कर रहे थे कि कौन सा वेक्टर यूज होता है, टी आई प्लाज्मिड यूज होता है, और कौन सा प्रमोटर सबसे ज्यादा प्लांट्स में यूज होता है, तो 35S प्रमोटर जो है वो सबसे ज्यादा यूज होता है। प्रमोटर का काम होता है जीन को एक्टिवेट करना, तो स्विच ऑन और स्विच ऑफ की जो पावर होती है वो आपके प्रमोटर के पास होती है। कहाँ इस जीन को एक्सप्रेस होना है ये पावर प्रमोटर के पास होती है। तो जीन के साथ प्रमोटर भी लगाना होता है। जनरली 35S का प्रमोटर यूज किया जाता है प्लांट्स में। Which of the following approaches has resulted in development of commercial variety? इनमें से किस टेक्निक के द्वारा इंडिया में एक कमर्शियल वैरायटी रिलीज की गई है? तो इसका नाम है, आंसर होगा सोमा क्लोनल वेरिएशन। सोमा क्लोनल वेरिएशन के थ्रू जो है आ, आ, आपकी जो वैरायटी रिलीज हुई है पूसा जय किसान, पूसा जय किसान रिलीज हुई है, which is a soma clonal variety. तो याद रखिएगा नाम आई ए आर आई ने रिलीज किया है। द ट्रिटिकम एस्टिवम यानी कि गेहूं is crossed with Hordeum bulbosum. Hordeum bulbosum के साथ इसका क्रॉस करवाया गया। Embryo culture permits the recovery of which of the following. लेकिन जब एम्ब्रियो देखते हैं इस क्रॉस का तो उसमें केवल हैप्लॉइड वीट के एम्ब्रियोज मिलते हैं, यानी कि बल्बोसम के जो जीन है वो कहाँ चले गए। क्रॉस तो हुआ था, सक्सेसफुल क्रॉस हुआ था, लेकिन समहाउ विद टाइम इसमें बल्बोसम के जीन्स जो है डिसअपियर हो जाते हैं और केवल वीट के क्रोमोसोम्स बचते हैं। अब वीट के क्रोमोसोम्स तो आधे ही आए थे, तो हैप्लॉइड एम्ब्रियोज इसमें देखने को मिलते हैं। इस को बल्बोसम टेक्निक भी कहा जाता है, जिससे वीट के हैप्लॉइड प्लांट्स डेवलप किए जाते हैं स्टडीज के लिए। So A will be your answer.
Question number 20. An artificial seed consists of a gel enclosing which of the following? एक आर्टि-, आर्टिफिशियल सीड में जो है, अ, जेल बनाई हुई होती है बाहर की तरफ से, जेल लाइक स्ट्रक्चर, जेली जैसी आपकी होती है, वो अक्सर कैल्शियम, अ, एल्जिनेट की बनी हुई होती है और, अ, अगार अगार की भी बनी हुई होती है समटाइम। तो उसके अंदर जो है क्या होता है आपका सोमैटिक एम्ब्रियो या फिर कोई भी shoot bud, live shoot bud जिससे पूरा प्लांट डेवलप किया जा सकता है, वो इसके अंदर प्रेजेंट होता है। So C will be your option, a somatic embryo और a shoot bud is present in an artificial seed. Okay, which of the following is the most successful approach for gene transfer in plants? इनमें से कौन सी जो है सबसे सक्सेसफुल अप्रोच है for making genetic engineered plants, यानी कि जीन ट्रांसफर के लिए प्लांट्स में सबसे सक्सेसफुल रेट किसको मिलता है? तो एग्रोबैक्टीरियम कल्चर को, को कल्चर को मिलेगा, है ना। तो आपका जो ये एग्रोबैक्टीरियम बैक्टीरिया है, जो आप टिश्यू कल्चर कर रहे हैं, जो आपके ग्रोइंग सेल्स हैं उसको और एग्रोबैक्टीरियम के बैक्टीरिया को जो है साथ में कल्चर किया जाता है, को कल्चर किया जाता है, जिससे कि ये जो प्लाज्मिड जो हम बनाते हैं जिसमें हमारा डिजायर्ड जीन होता है, ये समहाउ हमारे सेल्स में इंट्रोड्यूस होता है थ्रू एग्रोबैक्टीरियम और सेल्स में एक्सप्रेस भी होता है। उससे आप पूरा प्लांट डेवलप कर सकते हैं और आपको जेनेटिकली इंजीनियर्ड प्लांट्स मिल जाते हैं। सो एग्रोबैक्टीरियम के जो सक्सेस होने के चांसेस हैं वो इन सभी टेक्निक्स में सबसे ज़्यादा है। So B will be your answer. The haploid plants of bread wheat, haploid plants of bread wheat are best described as which of the following? Micro, in, uh, sorry, dihaploids, autopolyploids, allopolyhaploids और double haploids. तो हैप्लॉइड प्लांट्स, uh, में आपके एलोपॉलीहैप्लॉइड्स होंगे। Okay, haploid plants of bread wheat are best described, यानी कि ब्रेड व्हीट के आपके हैप्लॉइड प्लांट्स भी कैसे होंगे? ब्रेड व्हीट आपका क्या है? सिक्स एक्स है, राइट, सिक्स एक्स है, यानी कि इसके हैप्लॉइड प्लांट्स में थ्री एक्स प्रेजेंट होगा, three copies of one chromosome present होगा। तो ये अभी भी ट्रिप्लॉइड ही हुआ है हेक्साप्लॉइड से।
हैप्लॉइड, वैसे ये हैप्लॉइड है, हैप्लॉइड का मतलब है कि आपका जो भी, अ, प्लांट का क्रोमोसोम है उससे हाफ हो जाएगा आपके गैमीट में, तो इसको बोलेंगे कि ये हैप्लॉइड हो गया है। लेकिन इस हैप्लॉइड में भी क्योंकि ये सिक्स एक्स है, हेक्साप्लॉइड है, थ्री एक्स प्रेजेंट होते हैं, यानी कि ट्रिप्लॉइडी प्रेजेंट होती है, तो अभी भी जो है ये एलोपॉलीहेप्लॉइड है। ओके, सो इसका जो करेक्ट, अ, टर्म होगा वो होगा allopolyhaploids. The most successful triticales are which of the following? इनमें से कौन सा जो है, अ, मोस्ट सक्सेसफुल जो ट्रिटिकेल है, अ, उसकी पॉलीप्लॉइडी क्या है? तो उसकी पॉलीप्लॉइडी भी हेक्सा, एलो हेक्साप्लॉइड है, यानी कि डिफरेंट क्रोमोसोम्स उसमें मिक्स होते हैं। जो आपकी राई और वीट का क्रॉस है, इससे ट्रिटिकेल बनता है and it is allo hexaploid. चलिए, which of the following is routinely used in nucleus seed production? इनमें से कौन सा जो है रूटीनली, अ, यूज किया जाता है न्यूक्लिक सीड प्रोडक्शन में, यानी कि जब न्यूक्लियस सीड बनाया जाता है तो आपका mass selection with progeny test use किया जाता है। तो मास सिलेक्शन यानी कि आपको सिमिलर फिनोटाइप के प्लांट्स को सेलेक्ट करना होगा, इनकी प्रोजनी का एनालिसिस करना होगा। अगर प्रोजनी अच्छा बिहेव कर रही है तो सिलेक्शन करना है, प्रोजनी अच्छा बिहेव नहीं कर रही है तो सेलेक्ट नहीं करना है। इस बेसिस पर सिलेक्शन होता है। तो जब आपके ब्रीडर को अपना मनपसंद न्यूक्लियस सीड मिल जाता है तो लास्ट में जो है वो मास सिलेक्शन अक्सर कर रहा होता है, जो भी उसको मटेरियल मिलता है सेम फिनोटिपिकली प्लांट्स को सेलेक्ट किया जाता है। So D will be your answer. Then a synthetic variety may be viewed as open pollinated advanced generation of which of the following? एक synthetic variety को आप इनमें से, अ, बेसिकली कैसे डेवलप की जाती है, तो एडवांस जनरेशन कह सकते हैं आप, ओपन पॉलिनेटेड वैरायटी की एडवांस जनरेशन कह सकते हैं एक सिंथेटिक वैरायटी को, और इस क्रॉस को कहा जाता है पॉलीक्रॉस। पॉलीक्रॉस का मतलब है ओपन पॉलिनेटेड वैरायटी का ओपन पॉलिनेटेड वैरायटी से क्रॉस करवाना, इसको पॉलीक्रॉस कहा जाता है। In, uh, somatic hybridization uh, presents which of the following opportunities that is not possible by any other approach. Somatic hybridization से आपको क्या एडवांटेजेस मिलती हैं जो दूसरी अप्रोचेस से नहीं मिलती हैं?
So the answer is a B, which is combining mitochondrial and chloroplast from different species. इसमें आप माइटोकॉन्ड्रिया डिफरेंट स्पीशी का ले सकते हैं और क्लोरोप्लास्ट डिफरेंट स्पीशी का ले सकते हैं, क्योंकि सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन में दोनों का साइटोप्लाज्म भी इन्वॉल्व होता है। वहीं अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो मेल का साइटोप्लाज्म जो है नेग्लिजिबल होता है, केवल न्यूक्लियर जीन पार्टिसिपेट करती हैं, तो साइटोप्लाज्म उसमें केवल मदर का होता है, जो कि यहाँ हम दोनों का साइटोप्लाज्म इजीली मिक्स कर सकते हैं। Combining, uh, mitochondrial genes and C is production of recombinant organelles. तो इसके, इसके थ्रू जो है, क्योंकि साइटोप्लाज्म मिक्स होता है तो रिकॉम्बिनेंट ऑर्गेनेलीज बन सकती हैं। So both B and C जो कि सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन में मिलता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में नहीं मिल पाता है। Test cross ratio of a trait governed by two genes showing masking gene effect which will be of the following. तो इसमें दो जीन्स हैं, दोनों जीन्स मास्किंग इफेक्ट दिखा रही है और टेस्ट क्रॉस अगर आप ऐसे जीन्स का करवाएंगे तो आपको रेशियो क्या मिलेगा? रेशियो मिलेगा two ratio one ratio one. देखिए अगर केवल एक जीन की बात होती है तो आपकी एक जीन कभी भी टेस्ट क्रॉस करवाएंगे वो हमेशा वन रेशियो वन में आपका आंसर आएगा, लेकिन यहाँ पर टू जीन्स इन्वॉल्व हैं तो two ratio one ratio one आएगा, क्योंकि यहाँ पर मास्किंग जीन इफेक्ट भी प्रेजेंट है। टेस्ट क्रॉस क्या होता है? आप किसी भी क्रॉस का जिसका जीनोटाइप आपको नहीं पता है उसका क्रॉस आप होमोजाइगस रिसेसिव से करवाएंगे, यानी कि रिसेसिव जीन होनी चाहिए, होमोजाइगस कंडीशन में होनी चाहिए, तो इसको टेस्ट क्रॉस कहा जाता है। ओके, चलिए moving to the next one. The first definitive experiment evidence for the existence of multiple factors was presented by which of the following. तो आपका मल्टीपल फैक्टर हाइपोथेसिस आप लोगों ने सुना होगा, ये मल्टीपल फैक्टर हाइपोथेसिस यूल ने दिया था, लेकिन इसको प्रॉपर एक्सप्लेन किया था नेल्सन एंड एहल ने। तो नेल्सन एंड एहल ने मल्टीपल फैक्टर हाइपोथेसिस जो है आ, सबसे पहले आ, पूरा अच्छे से डिस्क्राइब किया। सो तो they were the first one जिन्होंने ये एग्जिस्टेंस के बारे में बात की थी, एक्सप्लेन किया था और बताया था। तो Nelson and Ehl is the answer. Barnase gene encode which of the following. Barnase gene किस चीज के लिए एनकोड करती है? तो बार्नेस जीन जो है आरएनएज के लिए, आरएनएज के लिए नहीं, आरएनएज के लिए जो है एनकोड करती है। तो आपकी ये याद रखिएगा, इससे भी कई बार क्वेश्चन आ जाता है। ये आपका जो है ट्रांसजेनिक, ट्रांसजेनिक मेल स्टेरिलिटी के अंडर आपसे पूछा जा सकता है। ट्रांसजेनिक मेल स्टेरिलिटी में जो बारनेस जीन है ये आपकी मेल स्टेराइल जीन है, यानी कि जब जिसमें आप बारनेस जीन डालेंगे वो पौधा जो है मेल स्टेराइल बन जाएगा। वहीं एक बार स्टार जीन है, बार स्टार, तो स्टार है तो चमकेगा, यानी कि इसमें ये फर्टिलिटी देगा, पॉजिटिव वाइब्स देगा। तो फर्टिलिटी के लिए, रिस्टोर के लिए ये काम आती है। तो ये आपका फर्टिलिटी रिस्टोरर जीन है, यानी कि जिसमें बारनेस है, जो मेल स्टेराइल हो चुका है, अगर आप उसमें बार स्टार जीन डाल देंगे तो वो फिर से मेल फर्टाइल बन जाएगा। तो ये फर्टिलिटी रिस्टोरर जीन है। एक जीन और है बार जीन, जो कि बारनेस के साथ लिंक्ड है, यानी कि जुड़ी हुई है। तो ये बार जीन क्या करती है, ये आपका एक हर्बिसाइड है फोस्फिनोथ्रिन, फोस्फिनोथ्रिन, ये उसके खिलाफ रेजिस्टेंस पैदा करती है। तो जिसमें बार प्रेजेंट नहीं होगी, अगर उस पर आप फोस्फिनोथ्रिन स्प्रे करेंगे तो वो पौधा जो है मर जाएगा। लेकिन अगर बार जीन उसमें प्रेजेंट है और फिर आप फोस्फोथ्रिन का स्प्रे करते हैं तो वो पौधा रेजिस्टेंट है तो वो जी जाएगा। तो ये तीनों जीन का फंक्शन और नाम याद रखिएगा, कई बार पूछ लिया जाता है। बारनेज आपकी मेल स्टेराइल जीन है, बार स्टार आपकी फर्टिलिटी जीन है, बार आपकी फोस्फिनोथ्रिन रेजिस्टेंट जीन है। चलिए moving to the next one, Zinnia effect. Zinnia re-, uh, represents the effect of pollen genotype on the characteristic of which of the following. तो पोलन का जीनोटाइप अगर एंडोस्पर्म पर इफेक्ट डालता है तो इसको कहा जाता है जीनिया इफेक्ट। जब पोलन का जीनोटाइप एंडोस्पर्म पर इफेक्ट डालता है तो इसको जीनिया इफेक्ट कहा जाता है। Okay, Acclimatization is mainly the consequences of which of the following. Acclimatization आपके नेचुरल सिलेक्शन का कॉन्सिक्वेंस है। हम हर वैरायटी को कुछ टाइम देते हैं कि वो एक्सेप्ट करे, उस एनवायरनमेंट को एक्लेटमाइज करे, एडेप्ट करे। तो बेसिकली वहां पर नेचुरल सिलेक्शन अपने आप हो रहा है, जिसकी वजह से वो वहां पर सर्वाइव कर पा रही है। So B will be your answer. Earias vittella is the pest of, Earias vittella किसका पेस्ट है? It is spotted bollworm. तो स्पॉटेड बॉलवर्म आपके कॉटन का पेस्ट है। B will be your answer. Insects के साइंटिफिक नेम प्लीज देख के जाइएगा। मॉर्फोलॉजी से बहुत कॉमन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लेकिन इंसेक्टिसाइड्स और इंसेक्ट के सिम्टम्स से क्वेश्चन बिल्कुल पूछे जाएंगे और साइंटिफिक नेम के साथ पूछे जाएंगे ताकि आप लोग कंफ्यूज हों। तो साइंटिफिक नेम्स एक बार ध्यान से देख के जाइएगा।
Which one is army worm? इनमें से कौन सा जो है आर्मी वॉर्म है, तो जो कि मिल्किंग स्टेज पर अटैक करता है, यानी कि जब आपकी मेज मिल्किंग स्टेज पर है या, अ, सीरियल्स जो है मिल्किंग स्टेज पर है, यानी कि जब आप उनको फोड़ते हैं तो व्हाइट कलर का मिल्क निकलता है, तो ये जो है आपका इंसेक्ट उस पर ज़्यादा अटैक करता है उस टाइम पर, क्योंकि उस टाइम पर, अ, जो ग्रेन्स होते हैं वो मीठे होते हैं। So the answer will be Mythimna separata. Mythimna separata जो है आपका ये मिल्किंग स्टेज पर इफेक्ट करता है। सो, इसका जो नाम है वो याद कीजिएगा, माइथीमिना सेपरेटा। तो कैसे याद कर सकते हैं हम इसको, पता नहीं भाई, अपनी कोई टेक्निक लगा लेना, मेरे दिमाग में फिलहाल कोई आ नहीं रही है, स्पीड में भागे जा रही हूँ मैं। चलिए next question is in front of you. Yellow mosaic virus disease of moong spreads by yellow mosaic virus disease आपकी, अ, जो है एफिड से फैलती है। तो yellow mosaic virus, अ, yellow mosaic virus disease आपका एफिड से फैलता है। एफिड का नाम क्या है? एफिस क्रासिवोरा। एफिस क्रासिवोरा आपके एफिड का नाम है, याद रखिएगा। Which of the following insecticide may be recommended for the control of termites? Termites के कंट्रोल के लिए कौन सा इंसेक्टिसाइड यूज किया जा सकता है? Answer will be chlorpyrifos. Chlorpyrifos को टर्माइट्स के कंट्रोल के लिए यूज किया जा सकता है। So D will be your answer. Which of the following is not a biopesticide? इनमें से कौन सा जो है बायोपेस्टिसाइड नहीं है? सो कार्बरिल, कार्बरिल जो है बायोपेस्टिसाइड नहीं है। बायोनीम आपका बायोपेस्टिसाइड है, डाइपेल भी और बायोलैब भी, तीनों ही आपके बायोपेस्टिसाइड्स हैं। केवल कार्बरिल जो है आपका केमिकल पेस्टिसाइड है। So D will be your answer. Which one of the major insect enemy of honey bee? Honey bee का इनमें से कौन सा जो है मेजर एनिमी है, उसका दुश्मन है? आ, तो इसका आंसर होगा Galleria mellonella. Galleria mellonella will be your answer, which is option B. Okay, Trichoderma parasitoids release is recommended for the management of. Trichoderma के जो पैरासिटॉइड्स हैं वो यूज किए जाते हैं बायो कंट्रोल के लिए, तो वो किस इंसेक्ट के बायो कंट्रोल में काम आते हैं? काइलो इन्फेस्टुलस। काइलोस इन्फेस्टुलस के मैनेजमेंट में जो है इनको यूज किया जाता है ट्राइकोडर्मा को, तो इसको भी याद रखिएगा। ट्राइकोडर्मा काफी सारी स्पीशीज में किए जाते हैं, तो एक बार देख कर जाइएगा।
An insecticide which is used as seed treatment for sucking pest management. Sucking pest management यानी कि जो पेस्ट सक करते हैं, खाते नहीं हैं, उनके जो मैनेजमेंट के लिए इंसेक्टिसाइड यूज होते हैं, तो उसमें आपका इमिडाक्लोप्राइड जो है काफी इंपॉर्टेंट पेस्टिसाइड है, इंसेक्टिसाइड है जो यूज किया जाता है। So B will be your option, imidacloprid. Following is the insecticide which is having fumigant and penetrant action. इनमें से कौन सा ऐसा इंसेक्टिसाइड है जो एज अ फ्यूमिगेंट भी यूज किया जाता है और एज अ पेनिट्रेंट भी यूज किया जाता है? So answer will be D D V P. D D V P जो है आपका इसमें आंसर है, which is dichloro vinyl dimethyl phosphate. Okay, so DDVP जो है आपका एज अ फ्यूमिगेंट भी यूज होता है और आपका पेनिट्रेशन पेनिट्रेंट एक्शन भी रखता है। The most widely used bacterium in insect control, insect control के लिए किस बैक्टीरिया का सबसे ज्यादा यूज किया जाता है? So answer is Bacillus popilliae. Okay, तो ये भी बायो कंट्रोल के अंडर आएगा। इस बैक्टीरिया का यूज किया जाता है इंसेक्ट की पॉपुलेशन को कम करने के लिए, क्योंकि ये इनमें ऑफकोर्स डिजीज कॉज करेगा, इनकी पॉपुलेशन को कंट्रोल में रखेगा, मर जाएंगे तो आ, हमारी जो इसकी पॉपुलेशन है वो कंट्रोल में रहेगी, तो हमारी क्रॉप को जो है कम नुकसान होगा। तो बेसिलस पॉपुले को यूज किया जाता है, bacteria which is used for insect control, Bacillus popilliae याद रखिएगा। वर्कर बी कौन सी होती है? स्टेराइल फीमेल को वर्कर बी कहते हैं, जो कि फर्टाइल नहीं होती है। क्वीन जो है आपकी फर्टाइल होती है, जो प्रोजनी को आगे बढ़ाती है, जो रिप्रोडक्शन कर सकती है। साथ साथ आपका जो ड्रोन होता है यानी कि मेल होता है वो जो है हैप्लोइड होता है। तो तीनों चीजें याद रखिएगा, हैप्लोइड आपका ड्रोन ड्रोन होता है, स्टेराइल फीमेल्स आपकी वर्कर भी होती हैं, फर्टाइल फीमेल आपकी क्वीन होती है। Major predator of lac insect, lac insect का मेजर प्रेडेटर इनमें से कौन सा है? सो आंसर है यूब्लेमा एमाबिलिस। तो you blame you blame खेलना है ना, प्री, प्रीडेटर है तो वो खाने आएगा, खाने आएगा तो इनकी लड़ाई होगी, तो ये एक दूसरे के ऊपर ब्लेम करते रहते हैं, तो इसका नाम यूब्लेमा रख दिया है। तो यूब्लेमा आप इसको याद रखिएगा, ये लैक का जो है मेजर प्रीडेटर है। So B will be your answer.
Which one of the following laboratory host is used for the multiplication of egg parasitoid? इनमें से कौन सा होस्ट यूज किया जाता है एग पैरासिटॉइड के मल्टीप्लीकेशन के लिए? सो एग पैरासिटॉइड के मल्टीप्लीकेशन के लिए यूज किया जाता है Corcyra cephalonica. Corcyra cephalonica, C will be your answer. इसका यूज किया जाता है आपके जो एग पैरासिटॉइड्स हैं उनकी मल्टीप्लीकेशन के लिए लैब में। So C will be your option. The insecticide which is being opposed by environmentalist, ऐसा कौन सा इंसेक्टिसाइड है जो एनवायरमेंटलिस्ट उसे सपोर्ट नहीं करते हैं? तो वो आपका एंडोसल्फान है। एंडोसल्फान बैन हो चुका है इंडिया में, एक्चुअली हर जगह ही हो चुका है। तो एंडोसल्फान बैन क्यों हुआ? क्योंकि इसके जो रेसिड्यूज हैं वो काफी लंबे समय तक चलते हैं। तो endosulfan is your answer, option D. Following insecticide is safely recommended on vegetables. इनमें से कौन सा इंसेक्टिसाइड है जो वेजिटेबल्स पर सेफली यूज किया जा सकता है? Answer will be malathion, which is option D. Malathion को वेजिटेबल पर सेफली यूज किया जा सकता है। Following fungus is effective on root grubs. इनमें से कौन सी फंगस है जो रूट ग्रब्स पर इफेक्टिव है? Answer is Beauveria. Beauveria जो स्पीशी है, एक फंगस जो है आपके रूट ग्रब्स पर इफेक्टिव है। So B will be your answer. Prickly pear weed has been effectively controlled by prickly pear weed जो आपका किससे कंट्रोल किया जाता है? So answer is Dactylopius tomentosus. Okay, तो prickly pear, you know, prickly pear से uh, मतलब you know very choosy to pick है ना, पिक करने में बहुत चूजी सा हो तो प्रिकली पियर ऐसा सा सेंस uh, आता है। तो, तो उन्होंने कहा कि चलो हम नहीं तेरी मानते नहीं मेरी मानते, इतना चूजी नहीं बनते हैं, टॉस कर लेते हैं। तो टोमेंटोसस से इसको याद रख लेना कि आपके प्रिकली पियर जो है they are effectively controlled by your Dactylopius tomentosus. C will be your answer. Following is used as sticker along with insecticide for better spread. इनमें से कौन सा जो है एज अ स्टिकर यूज किया जाता है आपके इंसेक्टिसाइड में ताकि वो प्लांट के सरफेस पर बेटर चिपक सके और बेटर परफॉर्म कर सके, तो उसके लिए टी पोल उसमें मिलाया जाता है as a sticker. So option D will be your right option.
Okay, moving to the next one. Sulphas tablets are used for the management of. Sulphas की दवाइयाँ तो आप लोगों को पता ही है, स्टोरेज पेस्ट के लिए यूज़ की जाती हैं। जनरली जब हमारे घरों में गेहूं कट कर आता है, कोई भी हार्वेस्ट बेसिकली आता है और हमें स्टोर करना होता है, तो हम उसमें सल्फाज की गोलियां डाल देते हैं ताकि उसमें स्टोरेज पेस्ट का अटैक ना हो। Okay, project directorate of biological control is located at. आपके बायो कंट्रोल जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर है वो बेंगलोर में स्थित है। So A will be your option which is Bangalore. चलिए, sorghum shoot fly lays egg on. Sorghum shoot fly, sorghum shoot fly अंडे कहाँ देती है? तो शॉर्गम शूट फ्लाई जो है लोअर सरफेस पर अंडे देती है, यानी कि लीफ ब्लेड का जो ये वाला सरफेस होता है, लीफ का चौड़ा जो सरफेस होता है उसके नीचे की तरफ ये अंडे देती है sorghum shoot fly. So A will be your answer. The vector of rice tungro disease, rice tungro disease का वेक्टर कौन है? तो राइस टंगरो, राइस टंगरो डिजीज का वेक्टर है नेफोटेक्टिक्स वायरेंस। नेफोटेक्टिक वायरेंस जो है राइस टंगरो डिजीज का वेक्टर है। याद रखिएगा, एग्जाम में पूछे जाते हैं वेक्टर्स काफी बार, तो ध्यान रखिएगा। और जो मैंने यहाँ बताए हैं आज ये काफी इंपॉर्टेंट है, एक दो काफी फेमस है। Sugarcane is recently infested by which woolly aphid. तो आपका शुगर केन पहले वुली एफिड अटैक इस पर नहीं करता था, लेकिन अब करने लगा है। इस वुली एफिड का नाम क्या है? इस वुली एफिड का नाम है सिरेटो वैक्यूनो लैनिगेरा। ओके, तो आपका सिरेटो वैक्यूनो लैनिगेरा जो है ये वैक्यूनो है, वैक्यूनो यानी कि खाली करवाने आता है, वैक्यूम करवाने आया है। तो ये कह रहे हैं कि भैया तुमने बहुत शुगर केन लगा लिया, अब मुझे यहाँ से एरिया खाली करवाना है, इसलिए मैं इस पे अटैक कर दूंगा। तो ये वुली एफिड जो है सिरेटोवोरो वैक्यूनो लैनिगेरा आपका आंसर है। एफिस बस और है, कोई एक्सप्लेनेशन की खास जरूरत नहीं है। चलिए, the holes at the base of the sorghum peduncle are, sorghum peduncle पर होल्स देखने को मिलते हैं, छेद देखने को मिलते हैं, ये किसके कारण होता है? So the option is A Chilo partellus, यानी कि stem borer. Chilo partellus is your stem borer of sugar sorghum, जिसकी वजह से जो है ये स्टेम में ऑफ कोर्स बोर करता है और आपको इसमें होल्स नजर आते हैं।
Example of an insect order in which nymphs are called naiads, यानी कि इनके जो बच्चे हैं निम्फ्स जो हैं उनको निम्फ्स ना कहकर नेड्स कहा जाता है। तो ये आपका ऑर्डर है ओडोंटा, जिससे आपकी ड्रैगन फ्लाई और डेमसन फ्लाई जो है फेमस एग्जाम्पल है ओडोंटा ऑर्डर से। इनके बच्चों को नेड्स कहा जाता है। So option B will be your right option. The pronotum is ideally seen in the following insect. Pronotum आपको किस इंसेक्ट में दिखाई देता है? तो ये भी काफी फेमस क्वेश्चन पूछा जाता है। प्रोनोटम जो है आपका हमेशा कॉकरोच में देखने को मिलता है। So D will be your right option. Cockroach में प्रोनोटम देखने को मिलता है। प्रोनोटम ऊपरी थोरेक्स पर लेयर होती है जो कि स्क्लेरोटाइज्ड हार्ड लेयर होती है, जो उसके प्रोटेक्शन के लिए इसकी बॉडी के ऊपर बनाई जाती है। Okay, so option D will be the right option. Moving to question number 60, sting in worker honeybee is modified part of. Worker honeybee का जो स्टिंग है, जो हमें काटती है, स्टिंग हमारी स्किन में छोड़ती है, वो स्टिंग किसकी मॉडिफिकेशन है? तो वो स्टिंग जो है ओविपोजिटर की मॉडिफिकेशन है, जिसके थ्रू आपके इंसेक्ट ओविपोजिट करते हैं, यानी कि अंडे देते हैं। तो अंडे जो है इस ओविपोजिटर्स के थ्रू जो है डिपॉजिट किए जाते हैं, बाहर निकाले जाते हैं और अलग-अलग सरफेस पर डिपोज किए जाते हैं। तो ओविपोजिटर की मॉडिफिकेशन ही ये स्टिंग होता है जब ये हमें काटने के लिए यूज करती है। Following as an example for secondarily wingless insect, इनमें से कौन सा जो है सेकेंडरीली विंगलेस इंसेक्ट है? यानी कि इनके पूर्वजों के पास पंख थे, विंग्स थे, लेकिन इनके पास प्रेजेंट नहीं होते हैं। ऑप्शन बी हेड लाउस, सर में जो लीकें होती हैं जो आजकल किसी को नहीं होती है, तो ये जो है आपका सेकेंडरीली विंगलेस इंसेक्ट है। सिल्वर फिश नहीं होगा, सिल्वर फिश आपका प्राइमरीली विंगलेस इंसेक्ट है, यानी कि ना इसके पास विंग्स थे ना इसके फोर फादर्स के पास विंग्स थे, दादा परदादा सभी विंगलेस हैं इसके। चलिए, hindgut of insect is also known as, hindgut को क्या कहते हैं? हिंडगट को प्रोक्टोडियम कहते हैं। आ, जो आपका फोरगट है उसको स्टोमोडियम कहते हैं, बीच वाले गट को मेसेंट्रॉन कहते हैं, गिजार्ड खाना चबाने के काम आता है जो कि मिडगट में प्रेजेंट होता है। ठीक है, तो हिंडगट को प्रोक्टोडियम भी कहा जाता है। The proboscis in the mouth part of butterfly is formed. Mouth part का जो एक मॉडिफिकेशन प्रेजेंट होता है बटरफ्लाई में जिसका नाम होता है प्रोबोसिस, जो आप इस तरीके से हाथी की सूंड जैसा लंबा और इस तरीके से गोल गोल होता है। ये जो प्रोबोस्किस होता है ये गेलिया ऑफ मैक्सिला की मॉडिफिकेशन होती है। So this proboscis is the modification of galea of maxillae. The last segment in the abdomen of male cockroach in addition to cerci will have a pair of cerci. Last segment पर सरसाई के साथ साथ जो है एनल स्टाइली भी प्रेजेंट होता है। तो एनल स्टाइली आपकी इंसेक्ट की लास्ट सेगमेंट पर प्रेजेंट होता है। Option B will be the correct one. Earthworm has a circulatory system which is extensive and earthworm जो है आपका सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा होता है अर्थवॉर्म में? क्लोज्ड टाइप होता है। अर्थवॉर्म में सर्कुलेटरी सिस्टम क्लोज्ड टाइप होता है। So C will be your option. Noctuidae which is common pest of pigeon pea and chickpea. एक नॉक्टुडी फैमिली से बिलोंग करता है, पिजन पी और चिकपी का कॉमन इंसेक्ट है। नाम है इसका Helicoverpa armigera. Half moon scraping, यानी कि ये जो इंसेक्ट है ये स्क्रैपिंग करता है ऊपर के जो टिश्यूज होते हैं और हाफ मून शेप में करता है या काजू शेप में करता है इस तरीके से। तो इस इंसेक्ट का नाम है माइलोसाइरस सब फेशी सब फेसिएंटस, ठीक है। तो सब फेसिएंटस है यानी कि सब आधा फेसिएंटस आधा फेस है ना, तो आधा फेस दिखाता है, चांद जैसे अपना आधा फेस दिखाता है, उसी तरीके से ये भी जो है आधा फेस दिखाता है, यानी कि हाफ मून की शेप में जो है ये स्क्रैपिंग करता है। So D will be your option. The bushy appearance of and making of dead hearts, ऊपर से बशी अपीयरेंस होती है और डेड हर्ट्स इसमें पाए जाते हैं, ये टॉप बोरर के कारण होता है। Top borer will be your answer in sugarcane. Scientific name of banana aphid, banana aphid का साइंटिफिक नेम क्या है? Pentalonia nigronervosa. Option B Pentalonia nigronervosa. पता नहीं इसका नाम समहाउ अलग है कि याद अपने आप हो जाता है। बनाना एफिड के जो साइंटिफिक नाम है। In rice which insect cause yellowing and drying of plant which is known as hopper burn. Hopper burn किसकी वजह से होता है? ब्राउन प्लांट हॉपर की वजह से होता है। इसके पौधे जो हैं जब ये फीड करता है तो सूख जाते हैं और सर्कुलर शेप में सूखते हैं, यानी कि आसपास के पौधे सभी सूख जाएंगे तो आपको दूर से सर्कुलर सर्कुलर पैचेस दिखाई देंगे सूखे हुए। इसको हॉपर बर्न कहा जाता है। Dicot endospermic seed is, dicot और एंडोस्पर्मिक सीड इनमें से कौन सा है? <clears throat> यानी कि जो जिसमें दो कॉटिलिडन प्रेजेंट हो और एंडोस्पर्म प्रेजेंट हो। आंसर होगा आपका castor and fenugreek both. So C will be your answer.
चलिए, seed drying is very important to maintain its viability and vigour. Of course seed drying हम क्यों करते हैं? ताकि मॉइस्चर लेवल को एक सेफ प्लेस पर ले आए, ताकि हमारे सीड की वायबिलिटी और विगर जो है मेंटेन रहे, वो अलाइव रहे, वो विगरस रहे। तो this is called your viability and vigour. A will be your answer. Maximum moisture content for safe storage of wheat. Wheat को हमें स्टोर करने के लिए, सेफ स्टोरेज के लिए मैक्सिमम मॉइस्चर कंटेंट हम कितना यूज कर सकते हैं? We can use 12%, 12% moisture हम ज़्यादा से ज़्यादा वीट का रख सकते हैं उसकी स्टोरेबिलिटी के लिए। So option A will be your answer. Seed lot certificate colour, seed lot of certificate colour is orange and green. तो याद रखिएगा, न्यूक्लियस सीड आपका होता है, फिर ब्रीडर सीड होता है, फिर फाउंडेशन सीड होता है, फिर सर्टिफाइड सीड होता है। चार जनरेशन सिस्टम इंडिया में चलता है। न्यूक्लियस सीड का कोई कलर टैग नहीं होता है, ब्रीडर सीड का येलो गोल्डन टैग होता है, फाउंडेशन सीड का वाइट कलर का टैग होता है, सर्टिफाइड सीड का ब्लू कलर का टैग होता है। तो ये इसी से ही एक आधा क्वेश्चन पक्का आ जाना है। या तो ये आ जाएगा कौन किसकी प्रोजनी है, तो ये सीक्वेंस याद रखिएगा, न्यूक्लियस, ब्रीडर, फाउंडेशन, सर्टिफाइड। कोई कलर टैग नहीं है, येलो कलर का है, व्हाइट कलर का है, ब्लू कलर का है। या तो टैग कलर पूछ लेगा या किसकी प्रोजनी कौन है ये पूछ लेगा, तो ये याद रखिएगा। साथ साथ आपका होता है एक ट्रूथफुली लेबल्ड सीड, जो लोग सर्टिफाइड नहीं करवाते वो ट्रूथफुली लेबल्ड सीड भेजते हैं और इसका टैग कलर ग्रीन कलर का होता है, ये भी याद रखिएगा। तो इस, इस स्लाइड में से एक क्वेश्चन पक्के से पक्का आने वाला है, ध्यान से देख लीजिए और रट लीजिए। फैनिंग मिल किसका पार्ट है? फैनिंग मिल आपके एयर स्क्रीन क्लीनर्स का पार्ट है, ऑप्शन ए। मोनोकार्पिक फ्लावर्स किसमें होते हैं? मोनोकार्पिक फ्लावर्स का मतलब है इस प्लांट में केवल एक बार ही फ्लावरिंग होती है, विच इज एमरेंथस। एमरेंथस में एक ही बार फ्लावरिंग होती है। C will be your option. Seed coat peroxidase test, seed coat peroxidase test जो है आपकी सोयाबीन में किया जाता है। पेरोक्सीडेज से याद रखिएगा, ये हमेशा सोयाबीन इसका आंसर होगा, ये हमेशा सोयाबीन में किया जाता है। एवरेज डायमीटर ऑफ बल्ब, जब आप सीड के लिए बल्ब को यूज करते हैं तो लगभग उसका कितना डायमीटर यूज करते हैं, यानी कि कितने बड़े बल्ब को आप एज अ सीड यूज करते हैं, तो 2.5 सेंटीमीटर एवरेज जो है आपके बल्ब का डायमीटर होना चाहिए। Option A will be the correct option.
उसके बाद बात करते हैं शुगर की। शुगर जो कि आपकी जर्मिनेटिंग सीड्स में पाई जाती है, तो उस शुगर का नाम है माल्टोस शुगर। माल्टोस शुगर जो है आपके जर्मिनेटिंग सीड्स में पाई जाती है। Option A. A group of similar plants in structural features and performance is known as. एक ग्रुप ऑफ प्लांट जिसमें आपको स्ट्रक्चरल uh, uh, और मतलब वो सेम होते हैं, देखने में वो सेम होते हैं, फिजियोलॉजिकली वो सेम दिखते हैं, तो इनको जो है हम क्या कहेंगे, इनको हम एज अ वेराइटी कहेंगे। देखिए एक वेराइटी चाहे ओपन पॉलिनेटेड वेराइटी हो, चाहे प्योर लाइन सिलेक्शन से हो, चाहे मास सिलेक्शन हो, फिजिकली वो देखने में हम सेम प्लांट्स को चूज करते हैं ताकि फार्मर्स को उसमें यूनिफॉर्मिटी दिखाई दे, सेम हाइट के हों, सेम मैच्योरिंग टाइम के हों। सो इनको वेराइटी कहते हैं। Option A will be your correct option. Possible reasons for seed dormancy. Seed dormancy का पॉसिबल रीजन क्या हो सकता है? Presence of pathogen, cracking of hulls, immature embryo या ग्रीन डिस्टॉर्शन। तो यहाँ पर ऑप्शन सही कर लीजिएगा, immature embryo will be your option, this will not be your option. Okay, immature embryo के कारण सीड में डॉर्मेंसी प्रेजेंट हो सकती है, यानी कि सीड अलाइव तो है बट जर्मिनेट ना करे, ऐसा हो सकता है due to immature embryo. So option C will be the correct option. Epigeal germination is found in. Epigeal germination क्या होती है? जिसमें कोटिलिडन्स धरती से बाहर आ जाते हैं, इसको एपिजियल जर्मिनेशन कहते हैं और ये कुकुम्बर में प्रेजेंट होती है। तो याद रखिएगा खीरे में आपकी एपिजियल जर्मिनेशन होती है। आपकी जो सीड है ये इस तरीके से कोटिलिडन सीड के साथ बाहर आ जाता है और फिर जो है ये आगे जब इसमें आगे लीव्स आती हैं तब भी ये यहाँ पर जॉइंट आपको प्लांट्स में दिख जाता है। तो these are epigeal germination. Muriate of potash को हम केसीएल भी कहते हैं। पोटेशियम क्लोराइड का दूसरा नाम क्या है? Muriate of potash. Muriate of potash का दूसरा नाम, नाम क्या है? KCL, potassium chloride. Okay, याद रखिएगा। Production of seedless grapes. Seedless grapes यानी कि ऐसे ग्रेप्स बनाना जिनमें सीड्स प्रेजेंट ना हो, तो इसके लिए सीड्स पर स्प्रे करना पड़ता है जिब्रेलिन हार्मोन्स का। ऑप्शन ए, जिब्रेलिन हार्मोन्स का स्प्रे करना पड़ता है सीडलेस ग्रेप्स बनाने के लिए। So option A will be your correct option.
चलिए, तो आप लोगों को ये पता है कि आप लोगों का एग्जाम तो अब भाई बहुत पास आ गया है, तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिएगा। रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से, इफ्को की टेस्ट सीरीज आप ज़रूर अड्डा की देखिएगा, अड्डा 24/7 की वेबसाइट पर जाकर, जिसका प्राइस आपको लगभग जो है 289 रुपीज़ का पड़ेगा अगर आप कोड यूज़ करेंगे Y448S। अब अगर आप टेस्ट सीरीज ले रहे हैं या ई बुक्स ले रहे हैं तो आपको कोड के साथ हमेशा एस लगाना होता है, अगर अदरवाइज वो कोड जो है इनवैलिड हो जाता है और आपको डिस्काउंट नहीं मिल पाता है। तो मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि इफ्को अड्डा 24/7 की साइट पर जाइएगा, इफ्को की टेस्ट सीरीज सभी लोग बाय करेंगे, सभी लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे और क्वेश्चन के साथ साथ अपनी टाइमिंग भी चेक करेंगे, क्योंकि you have just 45 minutes to give your exam. आपको अपना एग्जाम 45 मिनट्स में देना है। आपकी स्पीड अच्छी होनी चाहिए, अपनी स्पीड का एनालिसिस भी कीजिएगा, साथ साथ अपने साथ टाइमर लेके बैठिएगा और आ, अपना जो ये टेस्ट है पूरी ईमानदारी से दीजिएगा, आपको कितने क्वेश्चन आ रहे हैं और कितने मिनट्स में आप कितने क्वेश्चन कर पा रहे हैं। This is the last minute practice. अब आपको पढ़ना नहीं है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस के कांटेक्ट में आना है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना है। So go on Adda 24/7 website और इफ्को की टेस्ट सीरीज आज ही सभी लोग लेंगे और कोड यूज करेंगे Y448S, right. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ISTA was established in year, ISTA किस साल में एस्टेब्लिश हुआ था इंडिया में? आंसर इज 1924। 1924 में ईस्टा आया था। ISTA stands for International Seed Testing Agency. इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में है, जिनेवा में नहीं है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, सर्टिफाइड सीड ऑफ कॉटन में जो है मिनिमम जर्मिनेशन कितना होना चाहिए? तो कॉटन में मिनिमम जर्मिनेशन आपका होना चाहिए 60%। 60% से कम अगर जर्मिनेशन कॉटन दे रही है तो आपका सीड जो है सर्टिफाइड नहीं हो सकता है। Start solar treatment is used for, solar treatment आपका लूज स्मट में यूज किया जाता है क्योंकि ये सीड बॉर्न डिजीज है। पेब्रिन आपकी सिल्क वॉर्म की डिजीज है, ये प्रोटोजोआ की वजह से होती है। I know आप लोग कहेंगे कि काफी जगह फंगस है, लेकिन अभी तक आपके बुक्स में प्रोटोजोआ है, तो अभी protozoa will be the right answer, A आपको ऑप्शन में लगाना है। इसके कॉजेटिव एजेंट का नाम क्या है? इसके कॉजेटिव एजेंट का नाम है नोसेमा बॉम्बिक्स, यानी कि ऑप्शन ए।
बैक्टीरियल डिजीज जिनकी जो मल्टीप्लिकेशन है वो हीमोलिम्फ में होती है, यानी कि इंसेक्ट के ब्लड में होती है, इनको सेप्टिसेमिया डिजीज कहा जाता है। सेप्टिसेमिया में <coughs> आपके दो टाइप की डिजीज होती हैं, black septicaemia, red septicaemia. Red septicaemia जो है वो आपकी सरसेरिया मार्से मार्सकेंसिस से होती है और ब्लैक सेप्टिसेमिया आपकी बेसिलस से होती है। दोनों को याद रखिएगा। How much time is taken from infection to larval death? Larval death से इन्फेक्शन तक का जो सफर होता है वो केवल 10 घंटे का होता है इस बीमारी में, यानी कि जैसे ही इन्फेक्शन होता है 10 घंटे के अंदर आपका लार्वा जो है मर जाता है, इसीलिए इसका कंट्रोल जो है काफी मुश्किल होता है। Quality of dash decides the price of the silk. Silk का प्राइस आपके कोकून की क्वालिटी पर होता है। जितने अच्छी क्वालिटी के कोकून होंगे उतना ही आपके रॉ सिल्क का प्राइस अच्छा जाएगा मार्केट में। So A will be your option. Silk protein में आपके सेरिन एंड फिब्रिन दो प्रोटीन होते हैं, दोनों के नाम याद रखिएगा, सेरेसिन एंड your fibroin, दोनों ही जो है आपके सिल्क प्रोटीन है जो सिल्क थ्रेड में प्रेजेंट होते हैं। So both option B and C. Pupa को आप क्राइसेलिस भी कह सकते हैं, प्यूपा का दूसरा नाम क्राइसेलिस हो सकता है। वहीं जो छोटे छोटे यंग वंस एग से बाहर निकलते हैं उन्हें कीगो या आंट कहा जाता है, क्योंकि वो ब्लैक कलर के हेरी हेरी से होते हैं तो उन्हें कीगो या आंट कहा जाता है। तो ये भी बातें जो है जो जो बताती जा रही हूँ सारी याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। So successfully in 55 minutes we have done our questionnaire. तो हैट्स ऑफ टू मी, चलिए मजाक है, hats off to you also. सभी लोग बहुत अच्छे से आंसर्स करे जा रहे हैं। तो आप लोगों को पता ही है तैयारी आप लोगों की ज़बरदस्त करनी है, उसके लिए इफ्को की टेस्ट सीरीज आप अड्डा 24/7 से ले सकते हैं। प्रैक्टिस कीजिएगा, अपना टाइम लिमिट साथ में रखिएगा। What is your speed, you get just 45 minutes for your exam. बाकी जो और बच्चे हैं जो IBPS SO को टारगेट कर रहे हैं, they can also have your IBPS SO batch from Adda 24/7 website. और महापैक के बारे में आप सभी लोग जानते हैं, महापैक में आपके जितने भी एग्रीकल्चरल पैकेजेस हैं, चाहे वो IBPS SO है, चाहे इफ्को है, नाबार्ड है, FCI है, या फिर किसी स्टेट एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी का एग्जाम है, आने वाले साल में जितने भी पैकेजेस रिलीज होंगे सभी का एक्सेस आपको महापैक में मिलता है। तो यही इस पैक की खास बात है कि आपको एक ही पैक लेना होता है और सारे एग्जाम की तैयारियां जो है एक ही पैक से हो जाती हैं। प्राइसेस इनके लिखे हुए हैं मैंने यहाँ पर, ये 3679 का रहेगा, वहीं ये 604 six thousand four hundred thirty nine का रहेगा और वो भी तब होगा जब आप कोड का यूज करेंगे, यानी कि कोड क्या लगाना है, वाई फोर फोर एट लगाना है। पैकेज खरीदते वक्त एस का यूज नहीं करना, लेकिन अगर सीरीज खरीद रहे हैं, टेस्ट सीरीज, तो आपको इसके साथ साथ वाई फोर फोर एट के साथ एस लगाना होता है, अदरवाइज आपका कोड जो है वैलिड नहीं हो पाएगा। तो gear up yourself, prepare yourself, all the best for your exams and rock it. Goodbye, take care and, uh, best of luck to all of you. Let's hope for the best. बाकी सब भगवान के हाथ में है भाई, हमारे हाथ में थोड़ी है। चलिए टाटा।